दोस्तो नमस्कार मैं हिमान्शो शर्मा आपके अपने ही चैनल एश्ट्रोवित सर्मा जी मैं आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभी नंदन करता हूँ आज हम नीच भंग राज योग के विसए में बात करेंगे देखिये कुंडली का पहले हम 20-25 एपिसोड में कुछ बेसिक चीजों को देखे थे आज से हम योग और दुर्योग के विशाय में बात करेंगे और साथ ही साथ एक चीज का बिलकुल विशेज ध्यान रखिएगा हर एक योग में दुर्योग चुपा है और हर एक दुर्योग में योग चुपा है मैं इस एक चीज को जरूर आपके सामने लेका रहाँगा कुंडली में बनने वाले बहुत बड़े बड़े राज योग में दुरयोग साथ ही साथ छिपा रहता है ऐसी कुछ कंडिसन्स होती हैं वहाँ पर एदि वह सब चीजे भी अपलाई हो जाए तो योग दुरयोग में बड़े से बड़े दुरयोग काल सर्प योग मांगलिक दोस में इतने बड़े बड़े योग चिपें हैं जिसकी सिमा नहीं है मैं उस विशय में भी साथ ही साथ आपके साथ एक विस्तरित चर्चा करूँगा आज हम बात करने जा रहा हैं नीच भंग राज योग के विश यसी स्थितियां बनती हैं, यदि वह सब चीजे भी साथ ही साथ एपली केबल हो जाए, तो वह नीच का ग्रह भी हमें positive result देना चालू कर देता है, अच्छे परिणाम हमें स्वमेव दिखने लगते हैं, वह कौन-कौन से स्थिति है, चलिए इस विशाय में हम बात करते हैं, च्योंकि विपरित राजयोग बनने का 10-12 अलग-अलग condition है, तो आज मैं उसमें से आधे topic को cover करता हूँ, और मुश्किल से 1-2 दिन के अंदर, 3 दिन के अंदर, मैं इस विशाय में अपनी दूसरी वीडियो भी ले कराऊंगा, बाकी चीजों को मैं अपने अगले वीडियो मैं cover करूँगा, ठीक है, चलिए, फिर आज के कारिकरम को हम प्रारंब करते हैं, नीच भंग राजयोग आखिर है क्या अवब बनता कैसे है, सबसे पहले हमें यह जानने की जवरत है कि ग्रह नीच के कहां पर होते हैं, सूर्य देव जहां पर 7 नंबर लिखा होता है, तुल कुंडली की किसी भी भाव में, जहां पर भी 4 नंबर लिखा होगा, अर्थात करक राशी में मंगल देव नीच के होते हैं, ठीक है, गुरु देव वरिहश्पती देव जहां पर 10 नंबर लिखा होता है, अर्थात मकर राशी में गुरु देव वरिहश्पती देव नीच के होते हैं इसी प्रकार से सनी देव जहां पर एक नंबर लिखा रहता है अर्थात मेश राशी जो मंगल देव की राशी है वहां पर सनी देव जाकर नीच के होते हैं शुक्र देव जहां पर छै नंबर लिखा रहता है अर्थात कन्या राशी में शुक्र देव नीच के होते है और एक बज गए बुद्ध देव जो है बुद्ध ग्रह जो है जहां पर बारा नमबर लिखा रहता है अर्थात मेन राशी जिसके स्वामी गुरु है व्रिहश्पती देव है वहाँ पर बुद्ध देव जाकर नीच के होते हैं चलिए अब हम उदारण से यह समस्ते हैं कोई कोई ग्रह नीच का हुआ है वह अच्छे रिजल्ट कब देगा हमें पॉजिटिव रिजल्ट कब वहाँ से दिखाई देगा चलिए चालू करते हैं आज का कारिक्राम देखिए यह मैं कुंडली बनाया हुआ हूँ इसे मैं एक नमबर से चालू किया हूँ मेश लगन लिया हूँ जो मैं इसमें जो दूसरे एपिसोड बनाऊंगा उसमें एक नमबर की जगा किसी दूसरे नमबर से कुंडली चालू कर दूँगा जिससे अलग अलग लगन में चीजे आपके सामने क्लियार होते जाए हर एक अलग अलग टॉपिक ठीक है चलिए सबसे पहला कंडिश किसी भी एक हम गरह का उदारन लेते हैं सूरे देव का ही ले लेते हैं सूरे देव गरहों के राजा हैं सूरे देव जहाँ पर सात नमबर लिखा रहता है वहाँ पर नीच के होते हैं मतलब इस कुंडली में यदि सूरे देव यहाँ पर बैठ जाए तो वह नीच के हो सबसे पहली कंडिशन, यहाँ पर यहाँ पर सूर्य देव नीच के हुए हैं, इस घर को खराब करने की कोशिश करेंगे, तो इस भाव का जो स्वामी होगा वह यहाँ पर उनके साथ बैठ जाए, मतलब सूर्य देव यहाँ पर साथ नमबर लिखा हुआ है और यहाँ पर सूर ले लेते हैं, यहाँ पर हम सूर्य देव को बैठाल देते हैं, सूर्य देव यहाँ पर नीच के हो गए हैं, लेकिन यहाँ पर साथ नमबर लिखा है, साथ नमबर मतलब तुला राशी, तुला राशी के स्वामी होते हैं शुक्र देव, यदि शुक्र देव यहीं पर पर द्रिष्टी हो जाए, मतलब मैं शूकरदेव को दो मिनट के लिए यहाँ पर से मिट आलता हूँ, देखिए इस भव के जो मालिक हैं, तुला लगन के मालिक शुकरदेव हैं, शुक्र देव अपने जहां बैटते हैं वहां और उनकी सात्वी द्रिष्टी उनको प्राप्त है जहां बैटते हैं उसके ठीक सामने वाले घर में भी उनकी द्रिष्टी होती है मतलब यदि श्टुक्र देव यहाँ पर बैट जाए और यहाँ बैट के इस भाव में यदि वह द्रिष्टी डाले तो फिर भी सुर्य देव का निचत्व भंग हो जाएगा क्लियर चलिए किसी दूसरे उदारण के थुरू समस्ते है चार नंबर में मंगल देव नीचकी होते हैं इस कुंडली में मंगल देव लगनेश है सबसे ज़्यादा योगकारक यहाँ पर मंगल देव है यदि यहाँ पर इस कुंडली में मंगल देव बैट जाते हैं तो यहाँ पर मंगल देव नीचकी हो जाएगे लेकिन इस भाव का स्वामी भी यहां पर आकर बैठ जाए इस भाव का स्वामी भी यहां पर आकर बैठ जाए चार नमबर चार नमबर मतलब करकराशी और करकराशी के स्वामी होते हैं चंद्रदेव येदि चंद्रदेव भी यहाँ पर आकर बढ़ जाए तो मंगल देव का निचत्व भंग हो जाएगा और वह आमें सुभ परिणाम देने लगेंगे दूसरा जो नियम था जशे शुक्रदेव सामने द्रिष्टी देकर इस भाव को बचा रहे थे उसी प्रकार से चंद्रदेव येदि इस कुंडली में यहाँ पर की जगा यहाँ पर आके बढ़ जाएए चंद्रदेव की भी सातवी द्रिष्टी होती है ठीक है अपने से ठीक सातवे घर में उनकी द्रिष्टी हो हर एक ग्रह की सातवी द्रिष्टी ज़रूर होती है वह जहाँ बैटते हैं वहाँ अपना असर दिखाते हैं और वहाँ से ठीक सातवे घर में देखी अप यहाँ से कांटिंग चालू कीजिए 1,2,3,4,5,6,7 यह सातवा घर है इस भाव आजियोग नमबर दो इस भाव का स्वामी यह दि कहीं पर से भी इस भाव में द्रिष्टी दे दे तो फिर भी नीच भंग राजियोग दो इस्तितियां हो गई तीसरी क्या इस्तिति है देखिए तीसरी स्तिति यह है कोई ग्रह जहां पर नीच का हुआ है वह एक दूसरा इसा ग्रहा कर बैड़ जाए जो वहां पर उच का होता है मतलब यदि मैं सात्वे भाव से संबंदित बात करूँ सात नमबर से संबंदित बात करूँ जैसे भी सूरे देव यहां पर नीच के हैं तो सात नमबर में उच के कौन होते हैं शनी देव उच के होते हैं तो यहां सा समझेगा मैं इस कारिक्रम के चालू होने के पहले एक चीज बोला था हर योग में दुर्योग चिपा है और हर दुर्योग में योग चिपा है सूर्य देव की दो पतनी, सूर्य देव अगनी के कारा, सूर्य और सनी दोनों के बीच में अच्छी दोस्ती नहीं है ये वैवाहिक जीवन के सूक को थोड़ा सा कम जादा भी करेगा मैं अभी बात कर रहा हूँ, सूर्य देव का निचत्व भंग करके पांचवे भाव से संबंधित फला देश के विशाय में बात कर रहा हूँ कुंडली का विसलेशन बहुत ही जादा टेकनिकल विशाय है आप एक साथ दो तिनु दारणों को नहीं जोड़ सकते हैं नहीं तो परिणाम एकदम अलग आने लगेगा साथवे भाव में एक उपचय का स्वामी आ गया अगनी तत्व सूर्य देव आके बैट गया और दोनों के दोनों के बीच में सत्रूता ये थोड़ा सा वैवाहिक जीवन में खटपट खटपट बनाय रखेगा नीच भंग सूर्य देव का हो रहा है यहाँ पर पांचवे भाव से संबंधित पांचवे भाव से जो अकेले बैटने में जो एक परिणाम जो अच्छा नहीं मिलने का जो एक उमीद था यदि यहाँ पर सनी देव बैट गए तो पांचवे भाव से संबंदित परिणाम अच्छे मिलने लगेंगे ठीक है? बहुत टेक्निकल होकर समझेगा तो कुल मिला कि यदि यहाँ पर सनी देव आके बैट गए तो सूरी देव का निचत्व भंग हो जाएगा वैसी चार नंबर में कौन उच्च के होते हैं? यहाँ पर मंगल देव भी नीच के हैं चार नंबर में गुरु देव उच्च के होते हैं, व्रियश्पती देव उच्च के होते हैं तो यदि यहाँ पर मैं व्रियश्पती देव को ला कर बैठाल दूँ इस कुंडली में तो फिर भी मंगल देव का नीच भंग राज योग बनेगा मंगल देव के परिणाम बहुत ही अच्छे मिलने लगेंगे गुरु का तो मिलेगा ही मिलेगा वो चिके हैं तो साथ ही साथ मंगल देव से संबंधित परिणाम भी बहुत ही अच्छे मिलने लगेंगे या तीसरा नियम था सबसे पहले क्या देखे थे जो ग्रह जहां नीच का हुआ है उसका स्वामी वहां बैट जाए शूकर देव यहा ग्रह नियम क्या देखे जो ग्रह जहां नीच का हुआ है वहाँ कैसा ग्रह आके बढ़ जाए जो भौ में उच्छ का होता है श्रनी देव यहां पर उच्छ के होते है जहां पर साथ नंबर लिखा होता है जहां तुला राशी होती है वहाँ पर श्रनी देव उच्छ के होत है मतलब सनी देव को तीन द्रिष्टियां प्राप्त है तीसरी सात्वी और दस्वी सनी द्रिष्टियां मतलब यदि शनी देव यहां पर आकर बैट गए तो शनी देव की तीसरी द्रिष्टि इस भाव में पड़ेगी एक दो तीसरी द्रिष्टि यहां पर सनी देव की पड ठीक है, या सनी द्योग सपोज यहां पर आकर बैड़ जाते हैं, तो सनी द्योग की इस भाव में दसवी द्रिष्टी पड़ेगी, सामने का भाव हमें सा सात्वा भाव होता है, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, सात, आठ, नौ, दस, सनी द्योग को तीन द्रिष पड़ जाए, तो सूर्य द्योग का नीच भंग हो जाएगा, इसी प्रकार से हम मंगल की उदारन ले लेते हैं, विरिष्पती द्योग यहां पर उच्चुके होते हैं, विरिष्पती द्योग की तीन द्रिष्टियां हैं, पाँचवी, सातवी और नौवी, ठीक है, तो य गुरु देव यहां पर आके बैट गए अपने स्वराशी में, भाग गे के स्वामी होकर यहां पने स्वराशी में आकर बैट गए, तो यहां से एक, दो, तीन, चार, पाँच मंगल देव की उपर उनकी पाँचवी द्रिष्टि पड़ेगी, तो फिर भी मंगल देव का न नीच का हुआ है, उसका स्वामी स्वराशी में बैट जाए या उच्च का हो जाए, ग्रह जहां पर नीच का हुआ है, उसका स्वामी ग्रह यहां पर साथ नंबर की राशी में नीच के हुए हैं, तुला राशी में, तुला राशी के स्वामी जो होते हैं शुक्र देव, य तो वह सुराशी में बैड़ जाएं ये उनकी सुराशी है ये उनकी सुराशी है या उच्च के होकर बैड़ जाएं शुक्रदेव 12 नमबर जहां लिखा रहता है वहाँ पर वे उच्च के होते हैं शुक्रदेव यहाँ पर आकर बैड़ जाएं तो फिर भी सुर्यदेव का न example देखते आ रहे हैं सुर्य और मंगल्डेव का, तो यहां पर कि स्वामी या तो सुरा राशी में आकर बढ़ जाए, या चंद्रदेव जहां उच्च के होते हैं, वहां पर आकर बढ़ जाए, दो नमबर जहां लिखा रहता है, वहां पर चंद्रदेव उच्च के होते हैं, ये विरिश राशी में चंद्रदेव येदी आकर बैट जाएं तो यहाँ पर मंगल देव का नीच भंग राजयोग बनेगा वे बुरे की जगा अच्छे परिणाम देने लगेंगे ठीक है चलिए आज हम पांच अलग अलग बिंदू देखें हैं जहाँ पर ग्रहों का नीच भंग होता है और वहां राजयोग बनाना चालू कर देते हैं मैं दो तिन दिन के अंदर फिर से एक नया वीडियो इस विशय पर लेका राऊंगा और वहाँ पर हम छटवा, साथवा, आठवा इस प्रकार से इसके आगे के नियमों को देखेंगे कि कौन-कौन सी स्थितिया है जहां पर ग्रहों का नीच भंग राजयोग बनता है चलिए फिर आज के कारिक्रम को मैं यही पर समाप्त करता हूँ अब समय है टीफ आप दर डेका देखिए दिन बदीन हमारा घर छोटा होते जा रहा है जैसे जैसे जनसंख्या में वृद्धी हो रही है हम सभी का घर धीरे छोटा होता जा रहा है जब घर छोटा होता है तो पूजा कमरे का इस्थान सबसे पहले घर से गायब होता है बेडरूम रहते ही है ट्वालेट रहते ही है इवन जो ट्वालेट पहले घर के बाहर रहता था तब तो घर के अंदर आ गया है आज तो पूरा नियम ही उल हो गे देखिए मैं आपसे यह चीज़ कहा रहा था अपन विस्यांतर हम लोग विसाय से अलग हो रहे हैं मैं आपसे यह कहा रहा था कि भगवान का पुजा कमरा सीड़ी के नीचे ना रखें कभी भी नंबर दो बाथरूम से जुड़ा हुआ भगवान का कमरा ना रखें इन जो चीजों का बिल्कुल विसेज ध्यान रखें सीड़ी के नीचे स्टेयर किस के नीचे अंडर दा स्टेयर कैस कभी भी भगवान का पूजा इस्थान नहीं होना चाहिए पूजा कमरा नहीं होना चाहिए नंबर दो सौचालाई के दिवाल से लगा हुआ ट्वालेट के द कौन सी बिंदूए हैं जहां पर ग्रहों का निचत्व भंग हो जाता है और वो हमें सुभ परिणाम देने लगते हैं इस विशाय की उपर हम चर्चा करेंगे चलिए दोस्तों आज के लिए नमस्कार